दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग national safety day से रिलेटेड national safety council की हिस्ट्री की बात करने वाला हूँ। ये कैसे हुआ, कब हुआ और ये दोस्तों कब से शुरू हुआ दोस्तों, तो 1947 से लेकर 2022 तक की पूरी हिस्ट्री बात करने वाला हूँ दोस्तों। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वीडियो लंबी होगी, वीडियो छोटी होगी दोस्तों, लेकिन इन्फॉर्मेटिव होगी दोस्तों, जो आप स्पीच में भी काम आएगा, आपके national safety day celebration में भी काम आएगा। तो दोस्तों national safety day की शुरुआत जो दोस्तों वो 1947 से होती है दोस्तों। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि हमारा देश जो आज़ाद हुआ था उसके बाद इंडस्ट्रियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा होने लगा, अच्छा खासा होने लगा, जिसकी वजह से दोस्तों एक्सीडेंट भी राइज होने लगा, एक्सीडेंट भी बढ़ने लगा। तो दोस्तों ऐसा कोई रिकमेंडेशन बॉडी नहीं था दोस्तों। तो 1962 में 22वें सेशन में लेबर और मिनिस्ट्री कॉन्फ्रेंस में इस बात का रिकमेंडेशन दिया गया, इस बात का रिकमेंड किया गया कि एक सेफ्टी इन फैक्ट्रीज में should be convened and the question of setting up national, जिसमें एक क्वेश्चन रेज किया गया कि एक नेशनल सेफ्टी काउंसिल का एक कॉन्स्टिट्यूट होना चाहिए जो जिसका काम ये होना चाहिए कंपेन करना चाहिए on accident prevention should be considered, जिसमें एक कंसीडर किया जाए एक्सीडेंट प्रिवेंशन का। तो दोस्तों आज भी national safety council उसका एक मेन काम है ये एक्सीडेंट प्रिवेंशन का। तो ये उस टाइम ये सवाल उठाया गया। तो जा करके 1965 में दोस्तों एक नेशनल इंडस्ट्रियल सेफ्टी के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस किया गया, इंडस्ट्रियल सेफ्टी, और जिसको ऑर्गेनाइज किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ लेबर, उस टाइम के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये मिनिस्ट्री ये ऑर्गेनाइज किया गया कॉन्फ्रेंस को 1965 में, जो चला था दोस्तों 11 से लेकर 13 दिसंबर के बीच में दिल्ली में। तो उसके अंदर पार्टिसिपेशन का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था, जिसमें पार्टिसिपेट किया गया था स्टेट गवर्नमेंट हो गया, एम्प्लॉयर हो गया ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, ट्रेड यूनियन इंस्टीट्यूशन हो गया। फिर उसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट थे उसमें जो गेस्ट थे दोस्तों वो उस टाइम के प्रेसिडेंट डॉक्टर एस राधाकृष्णन भी उसमें उस कॉन्फ्रेंस में थे, जिसके अंदर ये इनको फेवर किया गया, सबकी राय को ये फेवर किया गया कि हाँ भैया एक नेशनल सेफ्टी काउंसिल होना चाहिए। तो दोस्तों 1966 में इस बात को मंजूरी मिली कि जो कि 24वां सेशन था, और उसके अंदर ये बात को जो उस टाइम की स्टैंडिंग लेबर कमेटी जी एक्सेप्ट किया गया प्रपोजल को in the month of February 1966 में, फरवरी में इसको मंजूरी दिया, इसका कंसेंट किया गया प्रपोजल को, और जा करके फाइनली 1966 में ही 4 मार्च को मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के द्वारा नेशनल सेफ्टी काउंसिल की स्थापना की गई। स्थापना की गई दोस्तों under the society registration act 1860 और subsequently as per the public trust act, Bombay public trust act 1950, इसके द्वारा इसको रजिस्टर्ड किया गया, जो कि दोस्तों 1971 में दोस्तों फिर जाकर के इसकी एज अ फाउंडेशन डे इसको इनिशिएट किया गया national safety day को, और जाकर के 1972 से दोस्तों इसको अब तक 2022 तक as a national safety day हर मार्च को मनाया जा रहा है, 4 मार्च को। और अब जाकर के 4 मार्च से लेकर के 10 मार्च नेशनल सेफ्टी वीक भी इसे कहा जाता है दोस्तों। I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल पर करते जाइए नए हैं तो, और दोस्तों कमेंट्स करके वीडियो ज़रूर बताइएगा, इससे क्या दोस्तों मोटिवेट मिलती है, तो ताकि मैं ऐसी वीडियो और आपके लिए।